दोस्तों आज हमारे पास एक एम आई कंपनी का मोबाइल है जिसके फोल्डर को हमने चेंज करना है। इसकी टच के साथ साथ इसकी डिस्प्ले का भी प्रॉब्लम है और यहाँ पर इसके फोल्डर को हम चेंज कैसे कर सकते हैं। और दोस्तों एक चीज़ बताना चाहूँगा, मैं जब भी फोल्डर चेंज करता हूँ तो या तो उसे सेपरेटर से या तो फिर मैं किसी और मेथड से निकालता हूँ। बट काफ़ी लोगों का कमेंट था कि यार आ, आप बिना मशीन के ही इसके फोल्डर को उतारिए ताकि जिनके पास मशीन नहीं है वो भी ये चीज़ सीख सके। जी हाँ दोस्तों, आज मैं एक Glue Remover की मदद से मैं आपको बताऊंगा। अगर आप मशीन नहीं लेना चाहते या फिर मशीन लेने के लिए इतना आपके पास बजट नहीं है तो एक Glue Remover आपके पास ज़रूर होना चाहिए, जिसे ओ सी ए Glue Remover कहते हैं। तो ये वाला Glue Remover आप जब लेंगे तो उसी से ही आपका एक फोल्डर जो निकालने का काम है वो पूरा कंप्लीट होगा। सबसे पहले मोबाइल को स्विच ऑफ कर लेना है। स्विच ऑफ करने के बाद यहाँ पर आप इसको पूरा निकाल भी सकते हैं, नहीं भी निकालना चाहे तो यहीं से आप पहले इसको निकाल लीजिए, उसके बाद पत्ते को डिस्कनेक्ट अंदर से कर लीजिए। तो यहाँ पर चलिए सबसे पहले मैं इसको उतार लेता हूँ, उसके बाद मैं पत्ते को बाद में डिस्कनेक्ट कर लूँगा। तो यहाँ पर Glue Remover से कैसे निकाला जाता है, यही सबसे पहला आज हमारा इसमें जो है कमेंट, काफ़ी बार कमेंट भी थी, इसी पे हमने यहाँ पर अमल किया है। तो Glue Remover आप एक इस तरीके से रुई लगा लीजिए एक तीली में और उस प्रकार से आप Glue Remover से निकालेंगे। तो इस तरीके से Glue Remover आपका इस पे लग जाएगा और उसके बाद कॉर्नर्स पे, याद रखिए बिल्कुल कॉर्नर्स पे आप इस तरीके से लगाएंगे Glue Remover को। देखिए ये इतना मतलब इतना ज़्यादा इफेक्टिव होता है और इतना फास्ट ये काम करता है कि यहाँ पर जितना भी ग्लू इसमें लगा हुआ है ना वो बहुत ही आसानी से ढीला हो जाता है। तो यहाँ पर आपको मशीन की ज़रूरत पड़ेगी नहीं, इस तरीके से आप इसमें लगाएंगे कॉर्नर्स पे। देखिए इतना करने के बाद फिर आपको एक काम और करना है। यहाँ पर इस तरीके से वाइंडिंग पेपर्स आते हैं, वाइट कलर पे या फिर किसी और कलर के पे भी हो सकते हैं, लेकिन प्लास्टिक के होते हैं। उन वाइंडिंग पेपर की मदद से इसे कट करना है। तो आप किसी भी एक कॉर्नर पे इसे डाल दीजिए इस तरीके से और इसको काटना शुरू कीजिए। ये देखिए वाइंडिंग पेपर की मदद से काटना आप शुरू कीजिए। देखिए इस तरीके से कट जाता है। देखिए इस तरीके से इसको फंसाना है। मुझे लगता है कि थोड़ा और इसमें Glue Remover हमने लगाना पड़ेगा। देखिए और याद रखिए, अपनी आँखों से, अपनी स्किन से इसे बचाइए। स्किन पे तो नो प्रॉब्लम, कोई दिक्कत नहीं होती है, लेकिन आँखों पे इसके छींटे नहीं जाने चाहिए, वरना आँखों को नुकसान पहुँच सकता है। बहुत ही ज़्यादा ये मतलब डेंजरस होता है आँखों के लिए। आप ग्लास वगैरह, चश्मे वगैरह हैं तो वो पहन लीजिए। तो चश्मे वगैरह पहन के थोड़ा सा ये जो है ना आपको सेफ्टी से मिलेगी। तो यहाँ पर इसको इस तरीके से उठाना, पहले एक जगह से उठ जाए उसके बाद, और इसका फ्रेम भी टेढ़ा है, आप देखेंगे तो इसका फ्रेम भी टेढ़ा हुआ है। देखिए इस तरीके से वाइंडिंग पेपर हमने इसके नीचे डाल दिया है और ये बिल्कुल घुस चुका है। यहाँ पर एक चीज़ का आपने ध्यान रखना है, जब आप इसको एक जगह से उठाएंगे तो एक पत्ता ज़रूर फंसा लेना। कुछ इस तरीके से मैं इसको दोबारा से उठाता हूँ। देखिए यहाँ पर एक पत्ता हमने इस तरीके से अभी फंसा लिया है। बस अभी बैठेगा नहीं, मतलब बार बार हमें इसको छेड़ना नहीं पड़ेगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए कैमरे को फोकस कर लूँ। अब Glue Remover आप लीजिए और फटाफट से आप इसको इस तरीके से बढ़ाते जाइए। यहाँ पर देखिए जैसे जैसे Glue Remover लगा रहा हूँ ये खुलते जा रहा है। शायद अब आपको सही से दिख रहा होगा। मैं एडजस्ट कर लेता हूँ कैमरे को सही से, है ना। देखिए ये देखिए, ये देखिए इस साइड को पत्ता होता है तो यहाँ पर आपने कट नहीं करना है। अगर आपका फोल्डर क्या है ना आपने दोबारा यूज़ नहीं करना है या फिर बिल्कुल टूटा है तो आप तो फिर कैसे भी कर सकते हैं। अगर आप इसको बिल्कुल सही सलामत निकालना चाह रहे हैं तो नीचे के साइड को कट मत कीजिए। तो नीचे के साइड को अभी आपको बताऊंगा, बाहर बाहर से कट करना है हल्का सा इस तरीके से। पहले मैं ग्लू लगा लूँ। देखिए ग्लू लगा के हल्का हल्का सा इसे कट करना है। देखिए यहाँ पर आप बस बाहरी बाहर से कट करना है, अंदर करेंगे तो पत्ता कट जाएगा, है ना।
हल्का सा बस जो इसका पत्ता है वह सही सलामत यहाँ पर नीचे अभी अटैच्ड है, बस इसे खींचना नहीं है। ये देखिए, अब इसको ऐसे रख के अब मोबाइल को आपने ओपन करना है और इसके पत्ते को डिस्कनेक्ट करके नया फोल्डर लगा लेना। चलिए वो भी प्रोसेस बता देता हूँ। वैसे अभी मेरे पास फोल्डर नहीं है, लेकिन आपको खोलने की पूरी प्रोसेस बता दूँ। फोल्डर लगाना बहुत ही सरल काम है, निकालना थोड़ा सा मुश्किल है, इसलिए मैंने आपको निकालना बता दिया। अगर आ, मेरे पास अवेलेबल जल्दी हो गया तो मैं आपको लगाना भी बता दूंगा। वैसे लगाने का बहुत वीडियो बनाया मैंने। आ, इसको खोलना कैसे, यहाँ पर पहले सिम ट्रे को आप बाहर निकाल लीजिए, उसके बाद इस तरीके से इस सेक्शन में इस तरीके से हल्का इसको उठाई उठ, उठाइए। देखिए इस तरीके से ऐसे गैप बन जाएगा। नाखून फंसाइए या फिर ओपनर फंसाइए और ऐसे खोलते हुए चलिए, देखिए खुल जाएगा, खुल जाएगा। और यहाँ पर फिंगरप्रिंट है तो थोड़ा सा ध्यान से देखना है आपने, इसका पत्ता ना कटे, इस चीज़ का आपने ध्यान रखना है, ठीक है। फिंगरप्रिंट का पत्ता ना कटे, इस चीज़ का आपने विशेषकर ध्यान देना होगा। ठीक है, ठीक है, फिंगरप्रिंट उसी से अटैच्ड है, पत्ता नहीं है इसमें, लेकिन किसी किसी में पत्ता होता है तो मुश्किल हो जाता है। तो फिंगरप्रिंट यहीं से अटैच्ड है, नो प्रॉब्लम। अब हमें यहाँ पर करना क्या है, यहाँ पर जो हमारा डिस्प्ले का पत्ता है, मे बी ये डिस्प्ले का पत्ता है और इसका मेन पत्ता है, ठीक है, ये डिस्प्ले का पत्ता है। तो यहाँ पर पहले हमने इस सेक्शन को खोल के इस पत्ते को डिस्कनेक्ट करना होगा, ये सारे स्क्रू खोल के, और उसके बाद ये सेक्शन खोल के फिर यहाँ से भी हमने पत्ते को डिस्कनेक्ट करना होगा। चलिए फटाफट से करता हूँ, मैं सारे स्क्रू खोलूँ, तब तक आप वीडियो को लाइक कर लेना और वीडियो को थोड़ा सा मैं फास्ट फॉरवर्ड भी कर लूँगा ताकि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो। यहाँ पर इसको हमने खोल लिया है और इसे भी हल्का सा उठा के इसका पत्ता बाहर निकाल लिया है। और यहाँ पर देखिए, और ये फोल्डर रहा हमारा फाइनली, नीचे कोई कट फट कुछ भी नहीं हुआ है, आप देख सकते हैं। देखिए जैसा हमने था वैसे ही साबुत यहाँ पर निकाल लिया। अब यहाँ पर दूसरे फोल्डर को चिपकाएंगे। दूसरे फोल्डर को चिपकाना कैसे अभी तो है नहीं, लेकिन आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। बिल्कुल नया फोल्डर आप इस तरीके से लेके आएंगे और आपने करना क्या है, पहले इधर पे क्लीन कर लेना है। इधर पे ग्लू वगैरह रहता है ना, तो इसे क्लीन कर लेना है थोड़ा सा। आप इस तरीके से कटर से या फिर चाकू से इस तरीके से ना, ये देखिए क्लीन कर सकते हैं। इधर पे काफ़ी गंदगी रहती है और ग्लू वगैरह चिपका हुआ रहता है कंपनी का, तो इस तरीके से आप इसे क्लीन कीजिए। उसको आप फ्रेम को सही करना है। फ्रेम को सही करने के लिए आप किसी भी समतल जगह पे इसको रखना है और देखना है कि ये कितना दबना है और कितना सही होना है। अगर आपको लगता है फ्रेम सही नहीं होना है तो फिर यार फ्रेम को आप चेंज कर लेना, है ना, फ्रेम को चेंज कर लेना अगर फ्रेम सही नहीं हो सकता है तो। देखिए इस तरीके से और मदरबोर्ड निकाल लेना मैं भी, वैसे अभी मैं ज़्यादा नहीं छेड़ रहा हूँ। तो फ्रेम को हम सीधा करने की कोशिश करें, अगर सीधा हो जाता है तो फिर ठीक है, नहीं होता तो फिर हम फ्रेम को चेंज ही कर देंगे। वैसे सीधा हो ही जाता है, थोड़ा बहुत ही झुका हुआ है। तो चलिए इतना सब करने के बाद फिर हम यहाँ पर ग्लू लगाएंगे। ग्लू कौन सा है ये भी आपको मैं दिखा देना चाहूँगा। तो ये वाला ग्लू आप लगा सकते हैं, हम फ़िलहाल इसी का इस्तेमाल करें, और भी कई आते हैं। तो आप इस तरीके से इसके कॉर्नर्स पे और पूरा फ्रेम पे आप ग्लू लगाएंगे। ग्लू लगाने के बाद आप नए फोल्डर को इस तरीके से, नया फोल्डर ला के इस तरीके से आप पत्ते को इस तरीके से डाल के यहाँ पर इसे फिक्स कर देंगे। फिक्स करने के बाद इस पत्ते को आप लगाइए। उसके बाद जस्ट बाद में कुछ रबर बैंड ले लीजिए। कुछ रबर बैंड लेके आप नए वाले पत्ते को पंद्रह या बीस मिनट के लिए इस तरीके से बांध के छोड़ दीजिए। पाँच छः जगह से इसे बांध के छोड़ दीजिए, ऐसे ऐसे कुछ कुछ गैप में पाँच छः जगह से बांध के छोड़ दीजिए। उससे ये रहेगा कि यार जो आपका ग्लू है वो पत्ते को, सॉरी फोल्डर को अच्छी तरीके से बैठा देगा। एक डेमो वीडियो भी आपको कमेंट बॉक्स में पिन कर दूंगा, उसको, उसको भी देख लेना। बाकी आपको पूरा यहाँ पर मैंने गाइड कर लिया है। तो कुछ देर में यहाँ पर पत्ता आपका, सॉरी फोल्डर आपका अच्छे से चिपक जाएगा। उसके बाद आप इसको पूरा इसकी स्क्रू वगैरह लगा के अच्छी तरीके से पैक करके इसको डिलीवर कर देना। बस यही करना है। बाकी सफाई ज़रूर कर लेना, जो भी यहाँ पर गंदगी रहेगी यहाँ पर कॉर्नर पे वो कर लेना, वरना बाद बाद में डिस्टर्ब हो सकता है। नीचे कुछ भी लगता है ना तो स्क्रीन पे धब्बे से आने लगते हैं, इस चीज़ का आप विशेष ध्यान रखना। तो पूरा क्लीन करने के बाद ही नए फोल्डर को आपने बैठाना है। तो I hope कि ये वीडियो काफ़ी पसंद आएगी। इस वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कर लेना एंड एक प्यारा से कमेंट आपकी तरफ से ज़रूर होना चाहिए। Thank you so much watching this.